Most welcome in Indian Agrikosh channel. आज की क्लास में मैं आप सभी के लिए लेके आई हूँ most important information related to techniques of wheat cultivation in India. ये इंफॉर्मेशन मोस्ट इंपॉर्टेंट है उन बच्चों के लिए जो agriculture competitive exams की तैयारी कर रहे हैं, like B.Sc honours agriculture, JRF, SRF, Bank-AO. The scientific name of the wheat crop is Triticum aestivum. जो इसका जीनस है वो क्या है? Triticum. Okay, and it belongs to the Gramineae family और इसको साथ में हम बोल सकते हैं पोएसी फैमिली से। जो सेंटर ऑफ ओरिजिन है वीट का वो कहाँ से हुआ है? साउथ एशिया से। अब हम बात करेंगे कि जो वीट क्रॉप है वो इतनी इंपॉर्टेंट क्यों है, क्योंकि जो वीट है वीट वर्ल्ड की most important staple food crop है, जो कि आती है फर्स्ट नंबर पे। सेकंड नंबर पे आता है राइस। लेकिन India के अंदर जो वीट क्रॉप है वो आती है सेकंड नंबर पे, फर्स्ट नंबर पे स्टेपल फूड क्रॉप कौन सी है? राइस है। साथ में जो राय वीट क्रॉप है वो क्या है? एक गुड सोर्स है फीड का फॉर दी एनिमल्स। ओके, और ये क्या है, इसमें रिच है carbohydrate 72% and protein content is 10 to 12%। साथ में ये है रिच है like the niacin and thiamine, और इसके अंदर एक ऐसा कंपाउंड प्रेजेंट है जिसको हम बोलते हैं ग्लूटन। ग्लूटन का मेन काम क्या है, कोई भी हम कंपाउंड बना, कोई भी हम प्रोडक्ट बनाते हैं, जैसे ब्रेड, ब्रेड हमने बनाया तो ब्रेड को एक स्पेसिफिक स्ट्रक्चर देने के लिए मेन रोल किसका है? ग्लूटन का। और ये जितनी भी अदर सीरियल क्रॉप हैं उनके अंदर ग्लूटन कंटेंट या तो बिल्कुल कम है या फिर ना के बराबर है। साथ में क्या है, इसके अंदर जो एसेंशियल विटामिन्स हैं like vitamin B and vitamin E, ये भी इसके अंदर प्रचुर मात्रा में पाए जाते हैं। और इसके अंदर मिनरल्स हैं कैल्शियम, आयरन्स, और साथ के साथ ये क्या है, एक फाइबर रिच क्रॉप है। ओके, अब आपने सुना होगा कि वीट का जो सीड है उसका भी क्या होता है, कलर होता है। तो उसका जो कलर है वो डिपेंड करता है कंपाउंड पे, और उस कंपाउंड का नाम है फिनोलिक कंपाउंड। अब क्या है कि जो फिनोलिक कंपाउंड है ये सीड के अंदर प्रेजेंट है, फिर इस कंपाउंड के ऊपर कुछ ब्राउनिंग एंजाइम्स काम करते हैं।
और वो एंजाइम क्या करेंगे, फिनोलिक कंपाउंड को एक पिगमेंट के अंदर कन्वर्ट कर देते हैं, जिसकी वजह से वीट का क्या आता है, कलर आता है। अगर वीट सीड का कलर वाइटिश टाइप का है तो हम उसको बोल सकते हैं उस सीड के अंदर फिनोलिक कंपाउंड की क्या है, डेफिशिएंसी है। अब हम बात करेंगे Wheat Crop के यूजेस की। अब क्या है, जहाँ पे wheat crop as a staple food crop use की जाती है वहाँ पे हम इसका यूज करते हैं इसके फ्लोर का चपाती बनाने के लिए। लेकिन जिस एरिया के अंदर राइस क्रॉप क्या है, स्टेपल फूड है, वहाँ पे वीट का यूज किया जाता है पूरी बनाने के लिए, उपमा है, दलिया है, हलवा है। और इसके जो अदर यूजेस हैं वो हैं स्वीट मील्स के लिए, ब्रेड के लिए, फ्लैक्स, केक्स एंड बिस्किट्स के लिए। और इसके अदर यूजेस भी हैं, लाइक जो वीट का स्ट्रा है, वीट का जो स्ट्रा है उस स्ट्रा का हम क्या करते हैं, एनिमल के फीड के लिए उसको यूज करते हैं। जितना भी क्रॉप का जो रेजिड्यू रहता है, रेजिड्यू को हम यूज कर सकते हैं as a mulching material. Okay, जितने भी रेनफेड एरिया है वहाँ पे हम इसको as a mulching material use कर सकते हैं, जिसकी वजह से क्या होगा, वीड पॉपुलेशन भी कम होगी, साथ में जो एवापोरेशन रेट ज्यादा है वो भी कम हो जाएगा और जैसे धीरे धीरे इसका क्या होगा, डिकम्पोजिशन होगा और ये किसमें हेल्प करेगा, सोइल के ऑर्गेनिक मैटर में। ओके, सोइल का ऑर्गेनिक मैटर क्या कर देगा, इंक्रीज कर देगा। फिर बात आती है कि इसका जो अनदर यूज है वो है, अब क्या है, हम बात करने वाले हैं reasons of low production and productivity. बहुत सारे रीजन थे कम, अ, जो प्रोडक्टिविटी आती थी वीट की, उसके मेन रीजन क्या थे कि जो ग्रीन रिवॉल्यूशन है, ग्रीन रिवॉल्यूशन के आने से पहले जो हम वीट की वेराइटीज ग्रो करते थे वो किस टाइप की थी, वो थी टाल ग्रोइंग हैबिट्स की वेराइटीज। तो टाल ग्रोइंग जो क्रॉप्स थी, जो वेराइटीज थी उसमें और उनकी एक और हैबिट थी, वो क्या थी, पुअर टिलरिंग हैबिट, और उनके अंदर जो सिंक कैपेसिटी थी वो भी क्या थी, कम थी। एक होता है सोर्स एक होता है सिंक। सोर्स का काम वो करेंगे जहाँ पे फोटोसिंथेसिस होगी, जितने फोटोसिंथेट्स बनेंगे फिर ये स्टोर होंगे ग्रेन के अंदर। ग्रेन होता है सिंक, ओके। तो इनके अंदर स्टोरेज करने के लिए ही कैपेसिटी क्या थी, लो थी। तो जिसकी वजह से क्या था, जो प्रोडक्शन था और प्रोडक्टिविटी थी पर यूनिट एरिया वो क्या हो रही थी, डिक्रीज। क्योंकि जितनी भी टाल ग्रोइंग वेराइटीज हम ग्रो करेंगे तो उनके अंदर क्या होगा, मेन बात किसकी प्रॉब्लम आती है, लॉजिंग की। और लॉजिंग की वजह से जैसे टर्माइट का अटैक है, डिजीज है, पेस्ट है का अटैक है, या फिर रेट्स वगैरह है, बर्ड्स है, तो वो क्या करेंगे इसकी, और साथ में जर्मिनेशन परसेंटेज भी क्या हो जाएगा, रिड्यूस हो जाएगा, और वो डायरेक्ट इफेक्ट कहाँ पे जाएगा, क्रॉप की यील्ड पे। और ग्रीन रिवॉल्यूशन से पहले जो हम वैरायटी ग्रो करते थे वो हाईली ससेप्टेबल थी किससे, डिजीज से, और वो थर्मो फोटोसेंसिटिव वेराइटीज थी, और उनकी उसकी वजह से क्या थी, पुअर अडेप्टेबिलिटी। लेकिन ग्रीन रिवॉल्यूशन के बाद क्या हुआ कि जितनी भी वेराइटीज थी जो फोटो सेंसिटिव वेराइटीज थी, बहुत सारी वेराइटी ऐसी रिलीज की गई जो फोटो इनसेंसिटिव हैं, जो अडेप्टेबिलिटी पे जिनका इफेक्ट क्या होता है, कम होता है, मींस वो किसी भी एरिया के अंदर अडप्ट कर जाती हैं। फिर क्या है कि जो वेराइटीज थी वो एक लॉन्ग ड्यूरेशन वेराइटीज थी, और उस लॉन्ग ड्यूरेशन में क्लाइमेट किसी भी टाइप का हो सकता है, किसी भी टाइम पे रेनफॉल हो सकती है, थंडर थंडर स्टॉर्म आ सकते हैं, तो उसकी वजह से भी डिजीज का, इंसेक्ट पेस्ट का अटैक आता था, और जिसकी वजह से जो प्रोडक्शन था और उसकी प्रोडक्टिविटी थी वीट की वो क्या हो रही थी, रिड्यूस। टाल वेराइटीज से तंग आके फिर ग्रीन रिवॉल्यूशन लाया गया, और ग्रीन रिवॉल्यूशन में मेजर कंट्रीब्यूशन रहा है नॉर्मन बोरलॉग का और एम एस स्वामीनाथन का। जो नॉर्मन बोरलॉग हैं उनका कंट्रीब्यूशन रहा है वर्ल्ड के अंदर ग्रीन रिवॉल्यूशन लाने में, लेकिन इंडिया के अंदर ग्रीन रिवॉल्यूशन कौन लेके आया, डॉक्टर एम एस स्वामीनाथन। जो डॉक्टर नॉर्मन बोरलॉग हैं वो क्या है, एक एग्रीकल्चरल साइंटिस्ट, और एम एस स्वामीनाथन भी क्या है, एक एग्रीकल्चर साइंटिस्ट हैं। जो नॉर्मन बोरलॉग ने डेवलप की different high yielding wheat varieties, जो क्या थी, ड्वार्फ और सेमी ड्वार्फ वेराइटीज थी। लेकिन एम एस स्वामीनाथन ने जितनी भी वेराइटीज डेवलप की वो थी वीट की और राइस की, और वो वेराइटीज क्या थी, हाई यील्डिंग वेराइटीज, जो फर्टिलाइजर्स को और हाई वाटर इरिगेशन फैसिलिटीज को क्या करती थी, ज्यादा से ज्यादा रेस्पॉन्स देती थी। मीन्स जैसे वीट है, वीट के अंदर अगर दो या तीन इरिगेशन लगेंगी तो यहाँ क्या है कि हम इन्होंने ऐसी वैरायटी डेवलप की जिस वैरायटी में अगर चार या पाँच इरिगेशन दी जाए तो उस वैरायटी की यील्ड क्या हो जाएगी, पर यूनिट एरिया इंक्रीज हो जाएगी प्रोडक्टिविटी। ओके, और मेजर कंट्रीब्यूशन रहा है डॉक्टर बीपी पाल का, जो कि आईआरआई के फर्स्ट डायरेक्टर रहे हैं और इन्होंने बहुत सारी जो रस्ट रेजिस्टेंट वेराइटीज थी वीट की वो क्या की हैं, डेवलप की हैं। अब बात आती है कि किस कंट्री के अंदर सबसे ज्यादा वीट का एरिया है, किस एरिया के अंदर सबसे ज्यादा प्रोडक्शन है। तो वर्ल्ड की बात करें तो सबसे ज्यादा जो कल्टीवेशन किया जाता है एरिया है वो है चाइना के अंदर, और प्रोडक्शन भी सबसे ज्यादा कहाँ है, चाइना में। लेकिन इसका मेनली कल्टीवेशन किया जाता है चाइना में, India, Russia and USA के अंदर। लेकिन India में जो स्टेट्स हैं वो है पंजाब, हरियाणा, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, राजस्थान, बिहार, महाराष्ट्र एंड गुजरात, जहाँ पे मैक्सिमम एरिया किसका होता है, वीट का। ओके, लेकिन अब बात आती है कि सबसे ज्यादा एरिया कौन सी स्टेट में है, वो है यूपी। कौन सी स्टेट में है, यूपी में। लेकिन इसकी जो प्रोडक्शन है वो भी यूपी में है, लेकिन जो इसकी प्रोडक्टिविटी होगी Wheat Crop की वहां वो कौन से एरिया में है, पंजाब में। ठीक है, वो कौन से एरिया में है, पंजाब में। अब हम बात करेंगे साइकिल की। जो वीट का सीड है जब उसको फेवरेबल कंडीशन में रखा जाता है, favourable condition means optimum temperature, optimum moisture and solar radiation. तो जब ये वाटर का अब्जॉर्प्शन करता है उस प्रोसेस को हम बोलते हैं इम्बाइबेशन। इम्बाइबेशन के बाद इसका सीड कोट क्या हो जाएगा, ब्रेक हो जाएगा, और इसके अंदर जितनी भी कैटाबोलिज्म है या फिर एनाबोलिज्म है वो प्रोसेस क्या हो जाएँगी, स्टार्ट। और इसके अंदर फिर हम क्या बोलेंगे उसको, क्या हो जाएगा, उसका जर्मिनेशन स्टार्ट हो जाएगा। और सबसे पहले जब आती है इसके अंदर आएगा रूट पोर्शन और सूट पोर्शन। तो ये इसका क्या है, कोलिप्टाइल है, और यो है इसका कोलियोराइजा। कोलियोराइजा ने इसको कवर किया है किसको, जो रूट पार्ट है, और कोलिप्टाइल ने किसको कवर किया है, सूट पार्ट को। ठीक है, और फिर इसके अंदर दो टाइप की रूट आती हैं, एक आती है सेमिनल रूट्स और दूसरी आती हैं क्राउन रूट्स। जो सबसे पहले आएँगी वो आएँगी सेमिनल रूट्स और उसके बाद कौन सी रूट्स आती हैं? क्राउन रूट्स आती हैं। और जो सेमिनल रूट्स क्या करेंगी, जितना भी न्यूट्रिएंट या फिर मॉइस्चर होती है उसको अब्जॉर्ब करके सीडलिंग की ग्रोथ में हेल्प करती हैं। फिर साथ साथ क्या होता है, जैसे ही ग्रोथ और डेवलपमेंट प्रोसेस चलती हैं तो number of tillers wheat crop जो प्लांट है उसके अंदर आते हैं और वी जैसे ही नंबर ऑफ टिलर्स आते रहेंगे और ये जो ग्रोथ है डेवलपमेंट है वो किसके साइड जाता रहेगा, मैच्योरिटी के साइड। फिर इनके अंदर क्या आती है, सिंक्रोनाइजेशन आती है। मींस एट ए टाइम पूरे फील्ड के अंदर मैच्योरिटी आ जाती है, सभी प्लांट्स मैच्योर हो जाते हैं और इनको एक दो टाइप की मैच्योरिटी होती है जिसको बोलते हैं, एक होती है फिजियोलॉजिकल मैच्योरिटी और दूसरी होती है हार्वेस्टिंग मैच्योरिटी। फिजियोलॉजिकल मैच्योरिटी हम उस मैच्योरिटी को बोलते हैं जहाँ पे ये जैसे ये लीफ है, लीफ से जो जितने भी फोटोसिंथेट्स हैं वो किसकी साइड जाएँगे, ग्रेन की साइड। तो ये जितने भी फोटोसिंथेट्स हैं वो जाना यहाँ से मूवमेंट करना बंद हो जाता है इनका, ठीक है। मींस फिजियोलॉजिकल मैच्योरिटी से पहले जितने भी फोटोसिंथेट्स मूव करने होते हैं वो सीड के अंदर स्टोर हो जाते हैं और जैसे ही फिजियोलॉजिकल मैच्योरिटी आती है उसके बाद जो न्यूट्रिएंट हैं लीफ के अंदर वो मूव नहीं करते सीड के अंदर, ठीक है। तो हम बोल सकते हैं कि फिजियोलॉजिकल मैच्योरिटी पे कोई भी वीट की हार्वेस्टिंग कर सकता है, लेकिन इस टाइम पे क्या है कि जो ग्रेन का मॉइस्चर कंटेंट है वो क्या है, ज्यादा है। तो इस टाइम को थोड़ा सा और एक्सटेंड कर दिया जाता है, उसके 10 या 15 दिन बाद आती है हार्वेस्टिंग मैच्योरिटी। उस टाइम पे इस जो सीड है वीट का उसके अंदर मॉइस्चर कंटेंट कम रहता है और वीट को हार्वेस्ट कर लिया जाता है और फिर बाद में फिर हम उनको थ्रेस करके फिर वो किसमें कन्वर्ट हो जाते हैं, सीड में। अब हम बात करेंगे वीट प्लांट की मॉर्फोलॉजी के बारे में। जो Wheat Crop है वो क्या है, एक एनुअल सीरियल क्रॉप है और इसको किसमें इंक्लूड किया जाता है, ग्रास में। इसकी जो हाइट है, वीट प्लांट की जो हाइट है वो कितनी होती है, 2 से 3 फीट तक हो सकती है और इसको क्या माना जाता है, C three plant. C three plant इसको इसलिए माना जाता है क्योंकि इसके अंदर जो भी फोटोसिंथेसिस प्रोसेस होती है वो उसके थ्रू फोटोसिंथेट्स बनाए जाते हैं और वो को किसके थ्रू होती है, वो होती है कैल्विन साइकिल।
कौन सी साइकिल? Calvin cycle. जो भी फो, जो फोटोसिंथेट्स हैं वो कैल्विन साइकिल से बनाए जाते हैं, उनको हम बोलते हैं सी थ्री प्लांट। अब हम बात करते हैं पूरे वीट के प्लांट की, ठीक है। वीट का प्लांट है वो दो पार्ट में डिवाइड किया जाता है, एक होता है सूट सिस्टम, दूसरा पार्ट कौन सा है? Root system. जब भी सीड जर्मिनेट करता है, जैसे ये क्या है, एक वीट का सीड है, वीट का सीड जब ये जर्मिनेट करेगा तो इसके अंदर कौन सी रूट्स आती हैं? Seminal roots. Seminal root क्या करेंगे? न्यूट्रिएंट और वाटर को अब्जॉर्ब करके जो सीडलिंग की ग्रोथ है उसमें हेल्प करती हैं। लेकिन 20 से 25 दिन बाद एक स्टेज आती है जो कि मोस्ट इंपोर्टेंट स्टेज है, जिसको हम बोलते हैं C R I, crown root initiation stage. 20 से 25 दिन बाद ये जितनी भी सेमिनल रूट्स होती हैं ये सारी की सारी डेड हो जाती हैं, ये मर जाती हैं। लेकिन इसके बाद आती हैं क्राउन रूट्स। ये कहाँ से आती हैं? नोड से, ठीक है। और ये जो क्राउन रूट होती हैं ये होती हैं परमानेंट और सेकेंडरी रूट, लेकिन जो सेमिनल रूट्स होती हैं वो कौन सी होती हैं? Primary and temporary roots. फिर हम बात करेंगे इसके सूट पोर्शन की। अब सूट पोर्शन में क्या है? फर्स्ट पोर्शन आता है इसका स्टेम वाला, सेकंड पोर्शन आता है इसका लीव्स वाला, फिर हम बात करेंगे इसके इनफ्लोरेसेंस की, ठीक है। जो सूट पोर्शन है उसके भी क्या है, तीन पार्ट हैं। फर्स्ट है स्टेम, सेकंड है लीफ और थर्ड वन कौन सा है, फ्लावरिंग पोर्शन, ठीक है। तो वीट प्लांट की जो स्टेम है वो क्या है, राउंड है या फिर सिलेंड्रिकल शेप में हो सकती है, ठीक है। और फिर इसकी जो स्टेम है वो दो पार्ट्स में डिवाइड की गई है। यहाँ पे ये क्या है, नोड है। इन दो नोड्स के बीच में ये जो स्पेस होता है इसको हम बोलते हैं इंटर नोड, ठीक है। अब क्या है कि जो वीट की वेराइटी है, जैसे मैक्सिकन वीट है, ठीक है, उसकी स्टेम क्या किस टाइप की होती है, होलो या सेमी सॉलिड टाइप की। लेकिन वो जो इंटरनोड है वो तो होलो या सेमी होलो होगी, लेकिन नोड पे ये क्या होगी, सॉलिड होगी। लेकिन जो ड्यूरम व्हीट है उसके अंदर इसकी स्टेम कैसी होगी, जो इंटरनोड पोर्शन होगा वो कैसा होगा, सेमी सॉलिड, ठीक है, वो होलो नहीं होगा। फिर बात आती है टाइप ऑफ लीफ। जो वीट की लीफ है उसके भी चार पार्ट हैं, ठीक है। एक होता है ब्लेड, इस पोर्शन को हम बोलते हैं ब्लेड, ठीक है। लेकिन जो भी इसकी सीथ है, ये क्या है, इसकी पूरी सीथ है, इसको हम क्या बोलेंगे, लीफ सीथ, ठीक है। और इसके अंदर ही क्या होते हैं, जैसे ये इसके अंदर दिखाया गया है, ये क्या है, एक लिग्यूल है। और इस पोर्शन को जो डाउनवर्ड साइड में जो लोब्स हैं उनको हम बोलते हैं ओरिकल्स, ठीक है। फिर हम बात करेंगे कि इनफ्लोरेसेंस की। इनफ्लोरेसेंस क्या होती है, जो फ्लावरिंग पोर्शन होता है उसको हम इनफ्लोरेसेंस बोलते हैं। तो वीट की इनफ्लोरेसेंस को हम क्या बोल सकते हैं, हेड, ईयर एंड स्पाइक। क्या बोल सकते हैं, हेड, ईयर एंड स्पाइक। लेकिन क्या है कि जो ग्रुप ऑफ स्पाइक है, जैसे ये क्या है, ये स्पाइकलेट्स हैं, जो सिंगल है उसको हम क्या बोलते हैं, स्पाइकलेट। जो ये पूरा दिखाया गया है ये क्या है, स्पाइकलेट। ग्रुप ऑफ स्पाइकलेट को हम क्या बोलते हैं, स्पाइक, जिसको हम क्या बोलते हैं, बाली भी बोला जाता है। और जो ये स्पाइकलेट है, स्पाइकलेट की यहाँ पूरी स्ट्रक्चर दिखाई गई है, इसके अंदर लेमा और पेलिया भी होते हैं। और जो आउटर पोर्शन होता है ये वाला, ये इसको हम क्या बोलते हैं, ग्लूम्स, जिसके अंदर क्या है, सीड होता है और ओवरी प्रेजेंट होती है, ठीक है। और जो ये डंडी वाला पार्ट होता है इसको हम बोलते हैं रैचिस, ठीक है। लेकिन ये जैसे ये है, ऐसे होता है ये, इसको हम बोलते हैं रेचिला, और जो ये होता है ये होता है रैचिस, और यहाँ पे स्पाइकलेट बने हुए होते हैं, ठीक है। और ये जहां से इसकी इन्फ्लोरेसेंस हो, होती है, ये अपर मोस्ट नोड होती है। नोड पे से ही लीफ आती हैं, बड्स आते हैं, नंबर ऑफ टीलर्स आते हैं। तो ये हमने बात की मॉर्फोलॉजी और botanical description of the wheat crop. अब हम बात करने वाले हैं व्हीट सीड कंपोजिशन, ठीक है। व्हीट का जो सीड है उसके तीन इंपॉर्टेंट पार्ट्स हैं। फर्स्ट है जर्म, जिसको हम क्या बोलते हैं, एम्ब्रियो, ओके। दूसरा पार्ट है ब्रान, जो किसमें इंक्लूड होता है, सीड कोट में, ठीक है, जिसको हम क्या बोलते हैं, सीड कोट। फिर है जो मेजर पार्ट है वो है स्टार्ची एंडोस्पर्म, ठीक है, क्या है, स्टार्ची एंडोस्पर्म।
जो जर्म है, जो एम्ब्रियो की कंपोजिशन है, वो है 2.5 परसेंट ही उसके अंदर एम्ब्रियो का पोर्शन है। ब्रान है 14 परसेंट, लेकिन जो सबसे ज़्यादा मेजर पार्ट है वो किसका है? एंडोस्पर्म का। वो हो सकता है 83 से लेके 87 के बीच में, ठीक है। और जो एंडोस्पर्म है, एंडोस्पर्म में ही सारे न्यूट्रिएंट ऑर्गेनिक फॉर्म में स्टोर होते हैं। जैसे ही सीडलिंग की ग्रोथ होती है, सूट की ग्रोथ होती है, कोटिलिडन की ग्रोथ होती है, तो न्यूट्रिएंट कहाँ से सप्लाई किए जाते हैं? एंडोस्पर्म से, ठीक है। तो जर्म के भी मोस्ट इंपोर्टेंट पार्ट हैं इसके, ये क्या है? Germ composed the various parts like plumule. Plumule हम किसको बोलेंगे? सूट को। प्लूमुल हम किसको बोलेंगे? सूट को। और रेडिकल को हम क्या बोलते हैं? रूट। और स्क्यूटेलम एंड हाइपोकोटाइल। जो स्कूटेलम है वो क्या करेगा? एम्ब्रियो और एंडोस्पर्म को कनेक्ट करके रखता है। मींस जैसे एंडोस्पर्म में से जितने भी न्यूट्रिएंट है वो सप्लाई कहाँ तक करेगा? एम्ब्रियो तक। ये एक ब्रिज का काम करता है स्कूटेलम, ठीक है। फिर आते हैं ब्रान पे। ब्रान मीन्स जो सीड कोट है, सीड कोट में लेयर होती है एक पेरिकार्प की जो अपर मोस्ट लेयर होती है, एक होता है इसके अंदर टेस्टा, न्यूसेलस और एल्यूरोन लेयर। एल्यूलो जो एल्यूरोन लेयर है वो भी क्या है? न्यूट्रिएंट रिच लेयर। ये है complete information about the seed composition of the wheat crop. अब हम बात करेंगे क्लासिफिकेशन ऑफ व्हीट। व्हीट की अब तक वर्ल्ड के अंदर 25 जो स्पीसीज हैं उनको रिकॉग्नाइज किया गया है। उनमें से तीन इंपॉर्टेंट स्पीसीज ऐसी हैं जिनको India में ग्रो किया जाता रहा भी है और की जा रही है, ठीक है। इनमें है डिप्लॉयड स्पीसीज भी है जिनके नंबर ऑफ क्रोमोसोम कितने हैं? 14 है। जो टेट्राप्लॉयड हैं उनके नंबर ऑफ क्रोमोसोम है 28 एंड जो हेक्साप्लॉयड है उसके नंबर ऑफ क्रोमोसोम कितने हैं? 42। जो डिप्लॉयड स्पीसीज है उसका सेंटर ऑफ ओरिजिन है एशिया माइनर, लेकिन जो टेट्राप्लॉयड स्पीसीज है उस वो कहाँ से ओरिजिनेट हुई है? एबिसिनिया और नॉर्थ अफ्रीका से। लेकिन जो हेक्साप्लॉयड स्पीसीज है उसका ओरिजिन हुआ है सेंट्रल एशिया से। अब क्या है कि जो अब हम इसके ध्यान में दिलाएँगे कि कौन-कौन से एग्जाम्पल हैं जो इंक्लूड किए जाते हैं डिप्लॉयड स्पीसीज के अंदर। डिप्लॉयड स्पीसीज में आता है ट्रिटिकम मोनोकोकम जो वैरायटी है। फिर है टेट्राप्लॉइड। टेट्राप्लॉइड के अंदर हम स्पीसीज इंक्लूड करते हैं ट्रिटिकम ड्यूरम की, जिसको हम बोलते हैं मैक्रोनी वीट, और उसको मेनली किस यूज में लिया जाता है, सूजी बनाने के लिए, ठीक है। नेक्स्ट है ट्रिटिकम डाइकोकम, इसको नाम से जाना जाता है अमर वीट, ठीक है। ये मेनली उपमा बनाने के लिए ही यूज की जाती है। फिर है हेक्साप्लॉइड, जो ट्रिटिकम एस्टिवम है वो कौन सी स्पीसीज है, हेक्साप्लॉइड टाइप की है, और इसको हम किस नाम से और जानते हैं, ब्रेड वीट के नाम से या फिर मैक्सिकम, मैक्सिकन ड्वार्फ वीट के नाम से। और ये जो स्पीसीज है ये मेनली ब्रेड बनाने के लिए ही इसका कल्टीवेशन किया जाता है। हेलो, अब हम बात करेंगे कि Wheat Crop का कल्टीवेशन हम किस टाइप के क्लाइमेट में ले सकते हैं। तो जो क्लाइमेट है इसके लिए फेवरेबल है वो ट्रॉपिकल भी है, सब ट्रॉपिकल और टेम्परेट जोन में भी हम वीट का कल्टीवेशन कर सकते हैं। लेकिन हायर प्रोडक्शन और हायर प्रोडक्टिविटी के लिए इसके लिए जो बेस्ट इन्वायरमेंट है, जो बेस्ट क्लाइमेट है और जो बेस्ट टेम्परेचर है, टेम्परेचर इसके जर्मिनेशन के लिए होना चाहिए 20 से 25 डिग्री सेल्सियस। और at the time of ripening जो टेम्परेचर है वो जर्मिनेशन से क्या होना चाहिए, कम होना चाहिए। उसकी जो रेंज है वो 14 से लेके 15 डिग्री सेल्सियस के बीच में होनी चाहिए। इन केस अगर टेम्परेचर ज्यादा हो जाता है वीट जो ग्रेन है उनकी राइपनिंग के टाइम पे, तो क्या होगा, जो उसका वेट है सीड का वो क्या हो जाएगा, रिड्यूस हो जाएगा। वो इसलिए हो जाएगा क्योंकि ग्रेन को फिल करने के लिए क्या चाहिए, से ज्यादा से ज्यादा फोटोसिंथेट्स चाहिए। लेकिन हाई टेम्परेचर की वजह से ट्रांसपीरेशन रेट क्या हो गया, ज्यादा, और ट्रांसपीरेशन रेट उन फोटोसिंथेट्स को अपनी प्रोसेस में कंज्यूम कर लेता है, जिसकी वजह से वो फोटोसिंथेट्स ग्रेन फिलिंग के लिए क्या हो जाएँगे, कम हो जाएँगे और ग्रेन का वेट ऑटोमेटिकली क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। फिर क्या है कि जो मोस्ट इंपोर्टेंट जो क्लाइमेट है wheat cultivation के लिए वो कैसा होना चाहिए, थोड़ा सा ठंडा ठंडा टाइप का क्लाइमेट होना चाहिए। उसके बाद ड्राई और वार्म टेम्परेचर होना चाहिए। लेकिन जो वीट है वो सहन कर सकती है कोल्ड को भी और स्नो को भी। लेकिन जैसे ही हमने क्या करवाया, सीड की सोइंग करवाई है, उसमें जर्मिनेशन स्टार्ट हो गया और जस्ट उसके बाद उस आ, क्या हो जाती है, रेनफॉल कंडीशन क्रिएट हो जाती है, रेनफॉल आ जाती है, तो वो एक प्रोसेस होती है जो सीडलिंग ब्लाइट जिसको हम बोलते हैं, उसकी वजह से जितनी भी वीट की सीडलिंग है वो सारी बर्न हो जाती है, ठीक है। तो जस्ट आफ्टर जर्मिनेशन और सोइंग रेनफॉल क्या है, हार्मफुल है वीट की सीडलिंग्स के लिए। फिर क्या है कि जो वार्म जो क्लाइमेट है या फिर डैम्प टाइप क्लाइमेट है वो भी वीट कल्टीवेशन के लिए फेवरेबल नहीं है। फिर हम बात करेंगे कि वीट हेडिंग की और फ्लावरिंग स्टेज की। जो हेडिंग और फ्लावरिंग स्टेज है ये बहुत ज्यादा सेंसिटिव स्टेज है, तो इन स्टेजेस पे ना तो टेम्परेचर कम होना चाहिए और ना ही टेम्परेचर ज्यादा होना चाहिए। इस टाइम पे टेम्परेचर क्या होना चाहिए, मोस्ट इंपोर्टेंट है कि इस टाइम पे टेम्परेचर ऑप्टिमम होना चाहिए और ना ही इस इन दोनों स्टेजेस के ऊपर टाइम पे ड्रोट कंडीशन क्रिएट होनी चाहिए। तो जो क्लाउडी वेदर है, क्लाउडी वेदर में साथ उसके साथ साथ क्या है, हाई ह्यूमिडिटी है और टेम्परेचर भी क्या है, लो है, तो उसकी वजह से क्या है, रस्ट का अटैक भी इंक्रीज हो जाता है। तो वीट कल्टीवेशन के लिए बेस्ट टेम्परेचर कौन सा है, जो क्या हो, थोड़ा थोड़ा ठंडा हो, कोल्ड हो, स्नो भी हो सकती है। स्नो के बाद जो स्प्रिंग टाइम आता है तो उस टाइम पे वीट की सीडलिंग की ग्रोथ क्या हो जाती है, बेस्ट होती है, नंबर ऑफ टीलर्स इंक्रीज हो जाते हैं। वीट की कल्टीवेशन के लिए जो बेस्ट सॉइल है वो है क्ले लोम और लोमी टेक्सचर की सॉइल। जिस सॉइल की जो वाटर होल्डिंग कैपेसिटी होती है वो कैसी हो, मॉडरेट हो, ज्यादा वाटर होल्डिंग कैपेसिटी नहीं होनी चाहिए, नहीं तो उसमें मेन प्रॉब्लम फिर किसकी आएगी, पुअर ड्रेनेज की, ठीक है। और उसके अंदर जो ऑक्सीजन की डेफिशिएंसी है वो मेन प्रॉब्लम किसके साथ क्रिएट करेगी, वीट की प्लांट की ग्रोथ के लिए, ठीक है। तो ध्यान क्या रखना है कि हमने वीट का कल्टीवेशन किस टाइप के सॉइल में करना है, जो क्ले लाइम, क्ले लोम और लोमी टेक्सचर की सॉइल है, जिसकी वाटर होल्डिंग कैपेसिटी कितनी होनी चाहिए, मॉडरेट वाटर होल्डिंग कैपेसिटी होनी चाहिए और वेल ड्रेन सॉइल होनी चाहिए। लेकिन साथ में क्या है कि हाईली पोरस और एक्सेसिवली ड्रेन्ड सॉइल भी नहीं होनी चाहिए, क्योंकि अगर हाईली पोरस या एक्सेसिवली ड्रेन्ड सॉइल होगी तो क्या होगा, जै, जैसे ही वाटर की एप्लीकेशन की जाएगी सारा का सारा by the percolation process water कहाँ चलाया जाएगा, बिलो दी रूट जोन, फिर वो क्रॉप के लिए इकोनॉमिक नहीं है, ठीक है।
साथ में एक मेन बात क्या है कि जो हैवी टाइप सॉइल मींस जो क्ले टाइप सॉइल है वो इसके लिए प्रेफर नहीं की जाती वीट के कल्टीवेशन के लिए, क्योंकि उस जो क्ले टाइप सॉइल है उन सॉइल की वाटर होल्डिंग कैपेसिटी बहुत ज़्यादा होती है और वो पुअर ड्रेनेज होती है उन सॉइल में, जिसके वजह से क्या होती है जो ऑक्सीजन की डेफिशिएंसी है वो क्रिएट हो जाती है। और wheat crop is very sensitive to water logging condition. अब हम बात करेंगे सीड सिलेक्शन की, सीड ट्रीटमेंट की और सीड रेट की। कोई भी फार्मर है या जहाँ भी वीट का कल्टीवेशन किया जाता है तो हमेशा सर्टिफाइड सीड का यूज़ करना चाहिए। हाई क्वालिटी सीड और हाई जर्मिनेशन परसेंटेज वाला सीड ही हमने क्या करना है, सिलेक्ट करना है। सिलेक्शन के बाद हम क्या करेंगे, उस सीड को हम ट्रीट करेंगे फंजीसाइड के साथ, जैसे हम बोल सकते हैं वीटावैक्स के साथ और थीरम के साथ, और हम उसकी डोज लेंगे 2.5 ग्राम एक किलो सीड के लिए। अब बात आती है कि अगर नॉर्मल कंडीशन है तो हम वीट का सीड लेते हैं 100 केजी पर हेक्टेयर, लेकिन इन केस क्या हो जाती है, वीट की कल्टीवेशन थोड़ा सा लेट हो जाती है सोइंग की, तो उस टाइम पे सीड का जो रेट है वो इंक्रीज हो जाता है और वो कितना हो जाता है 125 केजी पर हेक्टेयर। बट एक मोस्ट इंपॉर्टेंट तो नहीं बोल सकते, एक डिबलर मेथड है। डिबलर मेथड में जो सीड रेट है वो 25 से 30 किलो पर हेक्टेयर ही यूज़ किया जाता था, क्योंकि ये जो डिबलर मेथड है वो पहले यूज़ किया जाता था, अब डिबलर मेथड को फॉलो नहीं करते, क्योंकि ये क्या है, एक टाइम कंज्यूमिंग प्रोसेस है। अब बात आती है स्पेसिंग की और डेप्थ ऑफ़ सोइंग की। जो स्पेसिंग है रो टू रो हम स्पेसिंग रखेंगे 20 से 22.5 सेंटीमीटर, लेकिन प्लांट टू प्लांट डिस्टेंस रखेंगे 15 से 18 सेंटीमीटर। जहाँ पे सीड रेट इंक्रीज हो जाएगा, जहाँ पे जैसे लेट सोइंग की है तो 125 किलो पर हेक्टेयर जहाँ पे सीड रेट यूज़ किया है वहाँ पे रो टू रो डिस्टेंस क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा और प्लांट टू प्लांट डिस्टेंस क्या रहेगा, सेम रहेगा। लेकिन जो डेप्थ ऑफ़ सोइंग है वो क्या है, अकॉर्डिंग टू वेराइटी, ड्वार्फनेस और टॉल वेराइटी के अकॉर्डिंग डेप्थ ऑफ़ सोइंग क्या है, डिफरेंट है, क्योंकि जो डेप्थ ऑफ सोइंग है वो मेनली डिपेंड किसके ऊपर करती है, सीड के साइज के ऊपर, ठीक है, बोल्ड है, स्मॉल है या फिर जो कोलेप्टाइल लेंथ है उसके ऊपर, ठीक है। तो जो ड्वार्फ वेराइटी है उसको हम पाँच सेंटीमीटर की डेप्थ तक उसकी सोइंग कर सकते हैं, डेप्थ में प्लेस कर सकते हैं। और जो सेमी ड्वार्फ है उसकी सोइंग डेप्थ है पाँच से छह सेंटीमीटर। लेकिन जो लेट सोन कंडीशन वाली जो वेराइटीज हैं, जो भी हम वेराइटी सिलेक्ट करते हैं, उनकी सोइंग हम चार सेंटीमीटर तक ही कर सकते हैं, क्योंकि इसमें क्या है कि जो जर्मिनेशन का जो पीरियड होता है वो भी थोड़ा सा डिले हो गया है, जिसकी वजह से जर्मिनेशन के जो, अ, फुल जर्मिनेशन के चांसेस भी कम होते हैं। तो इसलिए जो इसकी डेप्थ ऑफ सोइंग है लेट सोन कंडीशन में कम ही रखी जाती है। जो सोइंग टाइम है अंडर इरिगेटेड कंडीशन और रेन फेड कंडीशन में क्या है, अलग-अलग है। तो जो टाइमली सोइंग कंडीशन है इरिगेटेड कंडीशन के अंडर में, तो वो है first week of November, first week of November to third week of November, ठीक है, जो टाइम पे सोइंग की जाती है अंडर इरिगेटेड कंडीशंस में। लेकिन इन केस क्या है, लेट सोइंग होती है तो वो हम कर सकते हैं पच्चीस, ट्वेंटी फिफ्थ दिसंबर तक, ठीक है। ट्वेंटी फिफ्थ दिसंबर से पहले पहले हमने क्या करनी पड़ेगी, वीट की सोइंग। लेकिन अगर कंडीशन है रेन फेड, रेन फेड कंडीशन में जो सोइंग है वीट की वो बेस्ट ऑप्टिमम टाइम है उसका एंड वीक ऑफ अक्टूबर से लेके फर्स्ट वीक ऑफ नवंबर, ठीक है। अगर हमने क्या किया रेन फेड कंडीशन में, अगर हमने फर्स्ट वीक ऑफ नवंबर से डिले करते हैं तो इस केस में उसकी क्या यील्ड क्या आएगी, कम आएगी। लेकिन इरिगेटेड कंडीशन में अगर हम 25 दिसंबर से लेट करेंगे तो उसका जो जर्मिनेशन का टाइम है वो भी क्या हो जाएगा, इंक्रीज हो जाएगा। और फाइनली जो क्रॉप की यील्ड है या तो सीड का वेट या टेस्ट वेट है, उसका साइज है, शेप है, वो कोई भी ऑप्टिमम नहीं होगा, ठीक है। इसलिए हायर यील्ड के लिए, ज्यादा प्रोडक्टिविटी के लिए क्रॉप की ऑप्टिमम टाइम ऑफ सोइंग क्या होनी चाहिए, मोस्ट इंपॉर्टेंट, उसको ऑप्टिमम, अ, टाइम पे ही उसकी सोइंग करनी चाहिए। अब हम बात करेंगे different methods of sowing. Different methods of sowing में जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है वो है broadcast method, behind local plough, drilling method and zero tillage technique.
अब हम डिस्कस करेंगे ब्रॉडकास्ट मेथड। जो ब्रॉडकास्ट मेथड है इसमें क्या है, जितने भी वीट सीड हमने लिया है 100 किलो या 125 किलो, तो वो क्या हम क्या करेंगे, उसको ब्रॉडकास्ट कर देंगे फील्ड के अंदर और बाद में हैरो के द्वारा उन सीड को सॉइल के साथ कवर कर देंगे ताकि उनको कोई बर्ड वगैरह उठा के ना ले जाए, ठीक है। लेकिन इसके डिसएडवांटेज क्या है, इसके अंदर जो जर्मिनेशन है सीड का वो प्रॉपर नहीं हो पाता, अनइवन जर्मिनेशन होता है और सीड रेट इसके अंदर 100 केजी ना लग के कितना लगता है, 125 केजी पर हेक्टेयर, कहीं कहीं 150 केजी पर हेक्टेयर भी लग जाता है। और इसमें क्या होगा, कहीं पॉपुलेशन ज्यादा है किसी एरिया में और किसी एरिया के अंदर पॉपुलेशन क्या है, कम है। फिर हम बात करते हैं behind local plough. Behind local plough को जो फार्मर हैं उस वो यूज करते हैं, ज्यादा से ज्यादा फार्मर यूज करते हैं इसको। और इसमें क्या है, जो लोकल प्लो है उसके द्वारा फर्रो बना दी जाती हैं और फिर हाथ के द्वारा सीड फर्रोज में डाला जाता है और उसको सोइल के द्वारा कवर कर दिया जाता है। इसमें क्या है कि जो जर्मिनेशन परसेंटेज है, जो प्लांट पॉपुलेशन है वो क्या है, ऑप्टिमम है। सेम किसमें है, ड्रिलिंग में। ड्रिलिंग में क्या है, एक फर्टी सीड ड्रिल यूज की जाती है जिसमें क्या है, फनल के फनल सेट की जाती है एक प्रॉपर डिस्टेंस पे, ठीक है। और फर्टिलाइजर भी प्लेस किया जाता है ऑप्टिमम डेप्थ पे और सीड को भी ऑप्टिमम डेप्थ पे क्या किया जाता है, साथ के साथ प्लेस किया जाता है। लेकिन जो डिबलिंग मेथड है वो पहले यूज किया जाता था, इस टाइम पे डिबलिंग मेथड को फॉलो नहीं किया जाता क्योंकि ये क्या है, एक वेरी टाइम कंज्यूमिंग प्रोसेस है। और जो जीरो टिलेज टेक्निक है ये एक मोस्ट इंपोर्टेंट टेक्निक है जो राइस वीट कल्टीवेशन की, अ, जो क्रॉपिंग सिस्टम है उसके अंदर यूज की जाती है। ये, ये टेक्निक इसलिए आई क्योंकि जो राइस वीट क्रॉपिंग सिस्टम है वो एक इतना लंबा प्रोसेस है जिस राइस के कल्टीवेशन की वजह से मेन प्रॉब्लम आती है सोइल की फिजिकल कंडीशन की। सोइल की फिजिकल कंडीशन इसमें क्या हो जाती है, एकदम खराब हो जाती है। वो खराब में क्या है कि इसके अंदर एक पडलिंग प्रोसेस होती है और पडलिंग प्रोसेस की वजह से जो सोइल का सरफेस है, जो फिजिकल अपीयरेंस है वो क्या हो जाएगी, खराब। और उसको वेल सीड बेड प्रिपेयर करने के लिए कितनी, अ, प्लोइंग की जरूरत होती है, 6 या 7 प्लोइंग की रिक्वायरमेंट होती है, जो हैरोइंग होती है उनकी रिक्वायरमेंट होती है। तो जीरो टिलेज टेक्निक एक ऐसी आई टेक्निक नहीं यार। हम्म। अब हम बात करेंगे ज़ीरो टिलेज टेक्निक्स की। जो टेक्निक है ज़ीरो टिलेज, ये क्या है? ये मेनली यूज़ की जाती है राइस वीट क्रॉपिंग सिस्टम के लिए। जो we rice का कल्टीवेशन किया जाता है, इसमें जो फ़िज़िकल कंडीशन होती है सोइल की वो बिल्कुल खराब होती है और इसको वेल प्रिपेयर करने के लिए वीट के कल्टीवेशन के लिए उसमें छह या सात प्लोइंग की जाती हैं बाय the heroine, ठीक है। लेकिन उनके छह या सात प्लोइंग के लिए प्रॉपर टाइम चाहिए पंद्रह या बीस दिन का, और पंद्रह या बीस दिन का अगर टाइम फार्मर, कोई भी फार्मर फ़ील्ड में लगाता है सीड बेड प्रिपेयर करने के लिए, तो वो डिले करता है वीट की सोइंग को, और उसका फिर इफ़ेक्ट आएगा वीट की क्रॉप यील्ड पे, ठीक है। तो इस जो प्रॉब्लम है, ये मेन प्रॉब्लम है सीड बेड प्रिपेयर करने की या फिर वीट की सोइंग जो डिले हो जाती है, उस प्रॉब्लम को सोल्व करने के लिए साइंटिस्ट लेके आए इसको ज़ीरो टिलेज टेक्निक को, ठीक है। इसमें क्या है कि एक मशीन है ज़ीरो टिल फर्टी सीड ड्रिल, ठीक है। ज़ीरो टिलेज मींस इसके अंदर एट ए टाइम क्या होगा, सोइंग की जाएगी साइमल्टेनियसली। जैसे ही हमने राइस का कल्टीवेशन किया उस फ़ील्ड के अंदर, फिर हम क्या करेंगे, फिर इसका राइस का हार्वेस्टिंग की, राइस की हार्वेस्टिंग करते ही पाँच या छह दिन में या फिर एक या दो दिन बाद ही हम वीट का कल्टीवेशन करेंगे इस मशीन के थ्रू, और इस मशीन से कोई भी टिलेज प्रोसेस नहीं होगी, ओनली जो फर्रोज हैं उनको ओपन किया जाता है और उन फर्रोज में ही सीड डाला जाता है फनल के थ्रू, ठीक है, जिसकी वजह से जो प्रॉपर जर्मिनेशन है सीड का वो भी होता है, ऑप्टिमम प्लांट पॉपुलेशन है वो भी मेंटेन रहती है। लेकिन इसके अंदर एक मेन बात है, जो सीड रेट है वो कितनी रिक्वायरमेंट होती है, 150 केजी पर हेक्टेयर की, ठीक है। अब हम बात करने वाले हैं मैन्योर्स एंड फर्टिलाइजर्स की। सोइल की फर्टिलिटी को मेंटेन करने के लिए और इम्प्रूव करने के लिए फार्मर्स या साइंटिस्ट अप्लाई करते हैं फार्म यार्ड मैन्योर, कंपोस्ट और ग्रीन मैन्योर। जो फार्म यार्ड मैन्योर है और कंपोस्ट है वो डाला जाता है 10 टू 15 टन पर हेक्टेयर की डोज में, लेकिन ये डाला जाता है 15 से 20 दिन पहले बिफोर सोइंग, ओके, लेकिन जब इरिगेटेड कंडीशन है या फिर रेनफेड कंडीशन है, वहाँ पे फर्टिलाइजर कैसे मैनेज किया जाता है, किस टाइम पे फर्टिलाइजर की एप्लीकेशन की जाती है और फर्टिलाइजर जो अप्लाई किए जाते हैं वो क्रॉप की जो नीड होती है उसको क्या करते हैं, फुलफिल करते हैं। तो मेन जो फर्टिलाइजर्स हैं, जो मेन न्यूट्रिएंट हैं वो है एन पी एंड के। नाइट्रोजन जो सप्लाई किया जाता है वो सप्लाई किया जाता है बाय the source urea, और आप उसको सप्लाई कर सकते हो बाय दी अमोनियम सल्फेट के थ्रू। लेकिन फॉस्फोरस जो, इसका जो मेन सोर्स है वो है एसएसपी और डीएपी। लेकिन पोटासियम का जो मेन सोर्स है वो है म्यूरेट और पोटास और पोटासियम क्लोराइड। तो जब इरिगेटेड कंडीशन है तो वहाँ पे नाइट्रोजन की जो डोज है वो 120 केजी पर हेक्टेयर, फास्फोरस 60 केजी पर हेक्टेयर, लेकिन जो पोटासियम है वो 40 केजी पर हेक्टेयर। और रेनफेड कंडीशन के अंदर इसकी जो फर्टिलाइजर की डोज है वो क्या हो जाती है, नियर बाई हाफ हो जाती है। अब हम डिस्कस करेंगे कि किस टाइम पे हमें ये फर्टिलाइजर अप्लाई करने चाहिए, किस टाइम पे इनकी एप्लीकेशन से इनकी जो फर्टिलाइजर यूज एफिशिएंसी है वो ज्यादा आ सकती है। तो नाइट्रोजन को दो टाइम पे डाला जाता है, एक तो क्या है as a basal dose mean at the time of sowing, और दूसरी डोज डाली जाती है आफ्टर the sowing. तो आफ्टर the sowing जब हम नाइट्रोजन की एप्लीकेशन करते हैं तो 50% हम एज ए बेसल डोज डालेंगे और 50% कहाँ कब डालेंगे, या तो हम डाल सकते हैं उसको जब फर्स्ट इरिगेशन दी जाती है क्राउन रूट इनिशिएशन स्टेज पे, और सेकंड हम डाल सकते हैं फ्लावरिंग स्टेज पे, मींस 25% सीआरआई एंड 25% एट फ्लावरिंग स्टेज पे, ठीक है। लेकिन फास्फोरस और पोटासियम की जो फुल डोज है वो डाली जाती है as a basal dose at the time of sowing of the wheat crop, ठीक है। लेकिन जो रेनफेड कंडीशन है उसमें नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटासियम तीनों को हम at the time of sowing as a basal dose उसको क्या करते हैं, अप्लाई करते हैं। तो ऐसे क्या कर सकते हैं, नाइट्रोजन की एफिशिएंसी, फास्फोरस की और पोटासियम की एफिशिएंसी इंक्रीज हो जाती है और प्लांट ज्यादा से ज्यादा न्यूट्रिएंट का क्या कर लेता है, यूज करता है।
वीट मेन क्या है, एक रबी सीजन क्रॉप है। तो रबी सीजन क्रॉप है तो इसके अंदर बहुत सारी क्या है, इरिगेशन की रिक्वायरमेंट भी है। जो ड्वार्फ वेराइटीज, जैसे हमने पहली स्लाइड्स में डिस्कस किया था कि रिवोल्यूशन के टाइम पे जो ड्वार्फ वेराइटी या सेमी ड्वार्फ वेराइटी डेवलप की थी, तो वो वेराइटी को क्या चाहिए, हाई यील्ड प्रोड्यूस करने के लिए ज्यादा वाटर चाहिए, ठीक है। तो इसमें जो नंबर ऑफ इरिगेशन है वो किसके बीच में दी जाती है, पांच या छह नंबर ऑफ इरिगेशन इसके लाइफ टाइम के बीच में दी जाती हैं, ठीक है। तो जो मोस्ट इंपॉर्टेंट स्टेजेस हैं जिनके ऊपर इरिगेशन दी जाती है, अगर इन स्टेजेस पे इरिगेशन नहीं अप्लाई की गई तो जो क्रॉप की यील्ड है वो क्या हो जाएगी, रिड्यूस हो जाएगी। तो जो मोस्ट इंपॉर्टेंट स्टेज है वो है क्राउन रूट इनिशिएशन स्टेज, ठीक है। सेकंड है टिलरिंग स्टेज, उसके बाद एप्लीकेशन की जाती है वाटर की, वो है लेट ज्वाइंटिंग स्टेज। फिर है फ्लावरिंग स्टेज और एट डो स्टेज, ठीक है। लेकिन क्या है, इन केस फार्मर के पास एक ही इरिगेशन फैसिलिटी है, एक ही टाइम पे वो इरिगेशन दे सकता है, तो वो मोस्ट इंपोर्टेंट स्टेज होगी क्राउन रूट इनिशिएशन स्टेज। अगर फार्मर के पास दो वाटर अवेलेबिलिटी है, दो टाइम पे इरिगेशन दे सकता है, तो उसके लिए फर्स्ट है क्राउन रूट इनिशिएशन और दूसरी स्टेज है कौन सी, फ्लावरिंग स्टेज, ठीक है। लेकिन इन केस फार्मर के पास तीन number, three number of irrigation available हैं, तो फर्स्ट स्टेज होगी क्राउन रूट इनिशिएशन, सेकंड होगी लेट ज्वाइंटिंग स्टेज और थर्ड स्टेज कौन सी होगी, at the time of dough stage, ठीक है। तो ऐसे क्या कर करके किसान क्या कर सकता है, अपनी जो इरिगेशन है, क्रॉप को जो अप्लाई की जाती है इरिगेशन, उसकी एफिशिएंसी इंक्रीज कर सकता है और वाटर का वेस्टेज इससे क्या हो जाएगा, रिड्यूस हो जाएगा और फार्मर की इनकम इससे इंक्रीज हो जाती है। अब हम बात करेंगे weed management in wheat crop. Wheat crop के अंदर भी वीड का कंपटीशन क्या है, बहुत ज्यादा है। जैसे हम बोल सकते हैं डोमिनेंट वीड है वीट का, वो है फ्लैरिस माइनर, कृष्ण नील, कंडाई और उसको हम बोल सकते हैं एक है गजरी बोलते हैं जिसको। ये क्या है, मोस्ट इंपोर्टेंट वीड है वीट क्रॉप के। तो इनको वीड की पॉपुलेशन को कम करने के लिए क्या किया जाता है, हैंड वीडिंग की जाती है। इन केस हैंड वीडिंग नहीं हो पाती हैं तो क्या किया जाता है, हर्बिसाइड की एप्लीकेशन। डिफरेंट टाइप के हर्बिसाइड्स हैं, हर्बिसाइड्स का मिक्सचर है, वो हम यूज करते हैं। तो हम बात करेंगे मैट्रीविजन की। जो मैट्रीविजन है ये एक प्री एमरजेंस हर्बिसाइड है और इसको अप्लाई किया जाता है पॉइंट टू से पॉइंट Three one five K G per hectare की डोज से। फिर पोस्ट इमरजेंस जो हर्बिसाइड है वो डाला जाता है sulfosulfuron at the rate of point zero two five से लेके point zero five KG per hectare और ये क्या है, एक पोस्ट इमरजेंस हर्बिसाइड है और इनको यूज किया जाता है ग्रासेस और ब्रॉड लीफ वीड के लिए। ठीक है, फिर हम बात करेंगे फिनोक्साप्रोप पी इथाइल जो हर्बिसाइड है और मिजोसल्फ्यूरोन हर्बिसाइड है और ट्रैक्सी जो डीएम है वो हर्बिसाइड है। ये ग्रासेस को कंट्रोल करेगा लाइक फ्लेरिस माइनर को और एवेना फेचिया को। ठीक है, और साथ में क्या है फिर क्लोडिनाफोब को हम यूज कर सकते हैं और जो क्लोरसल्फ्यूरोन है उसका भी हम यूज कर सकते हैं as a post emergence herbicide. लेकिन बेटर वीड कंट्रोल के लिए हम क्या करेंगे, फिनोक्साडेन और मेट सल्फ्यूरोन मिथाइल और जो कारफेंट्राजोन है उसका हम यूज करेंगे और साथ में हम यूज करेंगे टू फोर डी। इसका हम क्या बनाएँगे, एक मिक्सचर बनाएँगे और इनकी एक क्या करेंगे, सीक्वेंशियल एप्लीकेशन भी हम कर सकते हैं। और ये मोर इफेक्टिव होगा वीड कंट्रोल करने के लिए वीट क्रॉप के अंदर then isoproturon plus two four D के मिक्सचर से। ये है full process weed management in wheat crop. ठीक है, हम क्या कर सकते हैं, इनका मिक्सचर भी यूज कर सकते हैं और इनको सिंगल भी यूज कर सकते हैं। अब हम बात करेंगे हार्वेस्टिंग और थ्रेसिंग की। जो वीट क्रॉप है जब हार्वेस्ट की जाती है उसको हम हार्वेस्ट करने के लिए सिम्टम देखते हैं कि जो लीव्स का कलर है या स्टेम का कलर है वो कैसा है। तो लीव्स और स्टेम का कलर कैसा हो जाता है, येलो कलर का, और जो स्टेम है लीव्स है वो बिकम ड्राइस। ठीक है, लेकिन उस टाइम पे ग्रेन का जो परसेंटेज होता है, मॉइस्चर कंटेंट होता है, वो होता है 25 से 30 परसेंट। ठीक है, और हार्वेस्टिंग हम करेंगे by the sickle bullock drawing जो रेपर्स होते हैं उनके द्वारा। लेकिन एक कंबाइन भी हम यूज कर सकते हैं मशीन, ये क्या करेगी, हार्वेस्टिंग भी करेगी, साथ में थ्रेसिंग भी करेगी और उसके साथ साथ ये कौन सी प्रोसेस भी कंप्लीट करेगी, विनोइंग की प्रोसेस भी कंप्लीट करेगी। ठीक है, लेकिन फिर क्या है, अगर इन केस हमने क्या की है, हैंड से हार्वेस्टिंग की है, हाथ से इसको काटा है वीट की क्रॉप को, तो हम क्या करेंगे, we after harvesting wheat crop को फील्ड के अंदर तीन या चार या पाँच दिन के लिए छोड़ देंगे ताकि उसका जो मॉइस्चर कंटेंट है 25 से 30 परसेंट से।
कहाँ आ जाए, डाउन आ जाए और वो इतना आ जाए कि हम उसको क्या कर सकें, स्टोर कर सकें, ठीक है। और स्टोरेज के लिए जो जर्मिनेशन, वो जो मॉइस्चर कंटेंट है वो कितना होना चाहिए, ten to twelve percent. Otherwise उसके अंदर जो इंसेक्ट पेस्ट का अटैक है वो क्या हो जाएगा, ज्यादा हो जाएगा। अब फाइनल बात आती है यील्ड की। अगर इरिगेटेड कंडीशन है वहाँ पे प्रोडक्शन और पर यूनिट एरिया जो यील्ड है वो क्रॉप की इंक्रीज हो जाती है, तो हम हार्वेस्ट कर सकते हैं 45 से 55 quintal per hectare under irrigated condition. But under rainfed condition we can harvest only 20 to 25 quintal per hectare grain yield of the wheat crop. Thank you very much for watching this video. Please video को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। Okay, bye bye, thank you so much.